जय हिंद साथियों। तो आज इस video में हम लेकर आ गए हैं आपके लिए मध्यकालीन के ऐसे प्रश्न जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण हैं, वो आपकी परीक्षाओं में वो आपकी परीक्षाओं में बहुत बार रिपीट हुए हैं। तो पहला प्रश्न है आपके लिए, इबादत खाना क्यों बनाया गया था? आपके सामने चार ऑप्शन है, धर्मों की चर्चा के लिए, राज्यों की चर्चा के लिए, लोगों से बातचीत करने के लिए, या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, धर्मों की चर्चा करने के लिए। इबादत खाने का निर्माण किसने करवाया? तो यह अकबर ने करवाया। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, पानीपत की दूसरी लड़ाई किनके किनके बीच हुई? आपके सामने चार ऑप्शन दे रखे हैं, बैगम खां, हेमू, अकबर और मिर्जा हकीम, अकबर और बेगम खान, अकबर और राणा प्रताप। अगर बात करें पानीपत की दूसरे युद्ध की, तो पानीपत का दूसरा युद्ध पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ और यह बेगम खान और हेमू के मध्य लड़ा गया। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है कि खुर्रम किसको कहा जाता था? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। तो शाहजहां को कहा जाता था। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। चौथा प्रश्न आपके सामने यह है, किसने जजिया कर को समाप्त कर दिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अकबर ने। अगर बात की जाए कि भारत में सबसे पहले जजिया कर किसने लगाया, तो सबसे पहले जजिया कर लगाया मोहम्मद बिन कासिम ने, मोहम्मद बिन कासिम ने लगाया। ठीक है, चलिए इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं कि विजय स्तंभ राजस्थान में कहाँ पर है? तो आपके सामने चार ऑप्शन ये देख रखे हैं, कुंभलगढ़, चित्तौड़गढ़, जोधपुर या जयपुर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चित्तौड़गढ़। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, मुगल साम्राज्य के बाद कौन सा राज्य सबसे शक्तिशाली था? ऑप्शन है मराठा, खिलजी, तुगलक या सैयद। तो अगर मुगल साम्राज्य की बात करें, उसके बाद सबसे ज्यादा अधिक शक्तिशाली साम्राज्य था वो था मराठा साम्राज्य। ऑप्शन नंबर ए इसका ठीक हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर आते हैं। हुमायूं का जन्म कहाँ हुआ था? हुमायूं का जन्म काबुल में हुआ था। चलिए अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न है, किसके बाद मुगल काल का पतन हो गया? तो इसका आंसर हो जाएगा औरंगजेब। औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगल काल का पतन होता चला गया तथा मुगल काल के अंतिम शासक की बात की जाए तो मुगल काल का अंतिम शासक बहादुर शाह द्वितीय व उसको हम बहादुर शाह जफर के नाम से भी जानते हैं। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने इक्ता को समाप्त कर दिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। अगर इक्ता व्यवस्था की बात की जाए तो इक्ता किसने स्टार्ट किया था? इल्तुतमिश द्वारा इक्ता व्यवस्था को स्टार्ट किया गया था। चलिए अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न है, प्रशासनिक और राजस्व वसूली के लिए अकबर के समय कौन सी इकाई थी? तो अकबर के समय सूबा, ऑप्शन नंबर ए इसका ठीक हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य मुल्क ए खादिम के नाम से जाना जाता था? तो इसका ऑप्शन नंबर ए मराठा साम्राज्य। मराठा साम्राज्य जो था वो मुल्क ए खादिम के नाम से जाना जाता था। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न है, मुगल काल में न्याय का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? तो आपके सामने ऑप्शन ये है, काजी अल कुजात, मनसबदार, काजी अल हजात या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा काजी अल हजात। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार को किस मुस्लिम शासक ने सबसे पहले जीता था? आपके सामने चार ऑप्शन है, बाबर, खिलजी, तुगलक, चंगेज खान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा खिलजी, ऑप्शन नंबर बी इसका ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न है, जब्ती प्रथा और दहशाला प्रथा का शुरुआत किसने किए था? तो जब्ती प्रथा और दहशाला प्रथा की शुरुआत टोडरमल के द्वारा की गई। ऑप्शन नंबर बी इसका ठीक हो जाएगा। पंद्रहवें प्रश्न की ओर आते हैं। पंद्रहवां प्रश्न है, शाहजहां की मृत्यु कब हुई थी? शाहजहां की मृत्यु सोलह सौ छियासठ ईस्वी में हुई। सोलहवां प्रश्न है, महमूद द्वारा सोमनाथ मंदिर के विनाश के दौरान भारत के विवरण के रूप में कौन सी पुस्तक लिखी गई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा तहकीक ए हिंद। तथा अगर यह पुस्तक की बात करें तहकीक ए हिंद, तो यह पुस्तक अलबरूनी द्वारा अलबरूनी द्वारा लिखी गई। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अठारहवां प्रश्न है, मस्तानी किस शासक की प्रेयसी थी? तो वह मस्तानी बाजीराव पेशवा की प्रेयसी थी। अगले प्रश्न की ओर आते हैं, वह कौन हिंदू शाही शासक था जिसने महमूद गजनवी से पराजित होकर आत्महत्या कर लिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा जयपाल। जयपाल वह शासक था जिन्होंने जिन्होंने महमूद गजनवी से हारने के बाद आत्महत्या कर ली। आनंदपाल आनंदपाल जयपाल का ही बेटा था। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। बीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस ममलूक सुल्तान ने अपनी राजधानी लाहौर से दिल्ली स्थानांतरित की थी? तो वह कौन सा शासक था? तो इसका आंसर हो जाएगा इल्तुतमिश। इल्तुतमिश ने लाहौर से अपनी राजधानी दिल्ली स्थानांतरित की। इल्तुतमिश को ही इल्तुतमिश को ही दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है तथा इल्तुतमिश ने ही इक्ता व्यवस्था की शुरुआत की। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। इक्कीसवां प्रश्न है, मोहम्मद गौरी किस जगह का शासक था? मोहम्मद गौरी अफगानिस्तान का शासक था। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। बाईसवां प्रश्न है, जलालुद्दीन खिलजी के शासन के दौरान मंगोल सेना का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा अब्दुल्ला के द्वारा किया गया। तेईसवां प्रश्न है, किस वर्ष आगरा शहर की स्थापना हुई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1504 ईस्वी में। चौबीसवें प्रश्न की ओर आते हैं। चौबीसवां प्रश्न है, गुजरात के चालुक्य शासक सोलंकी भीम द्वितीय के कायदरा के युद्ध में किसे पराजित किया था? तो चालुक्य सोलंकी भीम ने कायदरा के युद्ध में मोहम्मद गौरी को पराजित किया था। चलिए अगले प्रश्न देखते हैं। पच्चीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से गैर तुर्कों के प्रति कुलीनता का निर्माण करने का प्रयास दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने किया था? तो इसका option number A Razia Sultan ने किया था। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। छब्बीसवां प्रश्न है, रजिया सुल्तान का उत्तराधिकारी कौन था? रजिया सुल्तान का उत्तराधिकारी बहरम शाह था। ऑप्शन नंबर सी इसका ठीक हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। सत्ताईसवां प्रश्न है, मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा शुरू किया गया नया विभाग दीवान ए अमीर को ही किससे संबंधित था? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, कृषि, बाजार मूल्य नियंत्रण, सैन्य मामले, रासायनिक मामले, राजन्यायिक मामले। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कृषि। तो दीवान ए अमीर को ही कृषि से संबंधित एक विभाग था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अट्ठाईसवां प्रश्न है, खानवा का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? खानवा का युद्ध 1527 ईस्वी में बाबर और राणा सांगा के मध्य लड़ा गया था। बाबर व राणा सांगा के मध्य लड़ा गया था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। उनतीसवां प्रश्न है, गज ए सिकंदरी नामक एक नया मापन पैमाना किसने पेश किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सिकंदर लोधी। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य दिल्ली सल्तनत से अपनी स्वतंत्रता का दावा करने वाले सबसे पहले राज्यों में से एक है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जौनपुर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इकतीसवां प्रश्न आपके सामने यह है कि द्वारका में द्वारकाधीश मंदिर को किसने तोड़ा था? इसका आंसर हो जाएगा option number B, Mahmud Shah प्रथम। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। बत्तीसवां प्रश्न है, किस वर्ष चौल का युद्ध हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जनवरी 1508 ईस्वी में। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। तैंतीसवां प्रश्न है, किसने बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Murshid Quli Khan. अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न चौंतीसवां प्रश्न है, मध्यकालीन भारत में कलिकट के हिंदू राज को मलयालम में क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो इसका आंसर समुतिरु ठीक हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगले प्रश्न की ओर आते हैं। पैंतीसवां प्रश्न है, सूफीवाद के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द ईश्वरीय निकटता को प्रदर्शित करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कुर्बत। छत्तीसवें प्रश्न की ओर आते हैं। छत्तीसवां प्रश्न है, किसने मनसबदारी प्रणाली की शुरुआत की? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अकबर। चलिए अगला प्रश्न, सैंतीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से पहले सिख गुरु और सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गुरु नानक। इस video की पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी, तो वहां पर आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको video अच्छी लग रही हो तो video को लाइक करना ना भूलें, वह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। अड़तीसवां प्रश्न है, मुगलों के दौरान कृषि की स्थिति के बारे में जानकारी का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आइन ए अकबरी। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, किसने कीर्तन प्रणाली को लोकप्रिय बनाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा Chaitanya Mahaprabhu, option number A. चालीसवां प्रश्न देखते हैं। चालीसवां प्रश्न है, औरंगजेब की मृत्यु के बाद किस मुगल ने पहली बार जजिया कर समाप्त किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जहांदार शाह। इकतालीसवें प्रश्न की ओर आते हैं। इकतालीसवां प्रश्न है, जिंदा पीर किसे कहा जाता है? आपके सामने चार ऑप्शन है, बाबर, अकबर, औरंगजेब, हुमायूं। तो जिंदा पीर कहा जाता है ऑप्शन नंबर सी, औरंगजेब को। बयालीसवां प्रश्न है, तराइन का प्रथम युद्ध किसके बीच लड़ा गया? तो तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ तथा वह युद्ध मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के मध्य लड़ा गया। तथा यहीं पर हम तराइन के द्वितीय युद्ध की बात करें तो तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में लड़ा गया तथा यह युद्ध भी गौरी व पृथ्वीराज चौहान तृतीय के मध्य लड़ा गया तथा इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की पराजय हुई। तथा अगर तराइन के तृतीय युद्ध की बात करें तो तराइन का तृतीय युद्ध 1215-16 ईस्वी में इल्तुतमिश व कुबाचा के मध्य लड़ा गया। इल्तुतमिश व कुबाचा के मध्य लड़ा गया। अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। अगला प्रश्न है, अकबर के शासन के प्रारंभिक वर्षों के दौरान बिहार और बंगाल पर कौन हावी था? तो इसका ऑप्शन बी ठीक हो जाएगा, अफगान। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। चवालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राजा के शासन काल में प्लासी का प्रसिद्ध युद्ध लड़ा गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Alamgir second. तथा प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। पैंतालीसवां प्रश्न है, सिकंदरा में अकबर का मकबरा किसने बनवाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जहांगीर ने। तो जहांगीर के द्वारा अकबर का मकबरा सिकंदरा में बनवाया गया था। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। छियालीसवां प्रश्न है, मध्ययुगीन भारत में युद्ध के समय तोपखानों का प्रयोग करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बाबर। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न है, सैंतालीसवां प्रश्न है, बाजीराव प्रथम का उत्तराधिकारी कौन बना था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नाना साहब प्रथम। अड़तालीसवां प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत के संदर्भ में तुर्कान ए चहलगामी का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो इसका option number B Iltutmish answer हो जाएगा। तो यह इल्तुतमिश द्वारा किया गया था, ऑप्शन नंबर बी इसका ठीक हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट करने वाला मुस्लिम शासक कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Muhammad bin Bakhtiyar. अगले प्रश्न की ओर आते हैं। पचासवां प्रश्न है, ताजमहल के अंदर के बगीचे को किस रूप में जाना जाता है? इसका आंसर हो जाएगा option number A, Mughal garden. अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न व अंतिम प्रश्न यह है कि जहांगीर के शासनकाल के समय किस एक चित्रकार को नादिर उल असरा की उपाधि से सम्मानित किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मंसूरी। तो मंसूरी को नादिर उल असरा की उपाधि से सम्मानित किया गया था। तो यह थे आपके अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपकी विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए थे, जो कि आपकी विभिन्न परीक्षाओं में बार-बार रिपीट होते हैं। अगर आपको यह प्रश्न अच्छे लगे हों तो video को लाइक करें व चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।